इंडियन यूट्यूबर अंशू में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ फस्टिड बॉक्स में क्या-क्या चीजें रखें ध्यान रहे आपका फस्टिड बॉक्स साफ सुत्रा और वाटर प्रूफ होना चाहिए कम से कम इन्हें तो रखे ही खून रोकने या घाव साफ करने के लिए रूई अथवा साफ कपड़ा चोट पर लगाने के लिए एंटिबायोटिक ट्यूब पट्टी एडएसिव बेंडेज और स्टिकिंग प्लास्टर पेंडेज को बांदने के लिए सेफटी पिन्स ये के गाज पैड्ज, जालीदार कपड़े की पट्टी, एंटिफंगल क्रीम, अलोवेरा जेल, बर्न क्रीम, स्वचा संबंदी समस्याओं वो जलने की इस्तित्थी में उप्योगी होती हैं दर्द निवारक दवाएं डॉक्टर की सलह से कित में शामिल करें और एमर्जेंसी में ही ले इसके अलावा डिस्पोजवल गलब्स, पॉकिट मास्क, प्लास्टिक की चिम्टी, एंटिसेप्टिक वाइप्स, पट्टी, थामामीटर, वहाद धोने का साबुन भी स्किट में रख सकते हैं स्पाइनल बोर्ड भी हो सड़क हाथसों में 10-15 फीजदी मामले गर्दन या रीड की हड़ी में चोटके होते हैं ऐसे में स्पाइनल बोर्ड लकडी का बोर्ड भी रखना चाहिए इसके सहारे गायल का ठीक से उठाकर अस्पिताल पहुचा सकते हैं डेट चेक करते रहें सॉलूशन क्रीम और अन्य दवाओं की एकस्पाइरी डेट चेक करें रूई पट्टी बेंडिज आधी को भी छे महीने या साल भर में बदल दें जहां तक संभवों प्लास्टिक के उपकरन रखें हमारे हैं सडक हाथसों में अधिकांशिदा नो और्गिनाईजेशन सिस्टम फॉलो होता है जिसमें घटना स्थल के आसपास के लोग बिना किसी उपचार के घायल को अस्पिताल पहुचाते हैं हाईवे पर होने वाले धुरगटनाओं में लोगों को बचाने के लिए गाउवाले वढ़ावे वालों का प्री हॉस्पिटल के अर्के प्रती जागरुक वा प्रिशिक्षित करने और उन्हें फस्टिट किट उपलब्द कराने की जरूरत है देखिए ये वीडियो सभी के लिए है यदि आप कोई भी आप कहीं पर भी है और कोई भी है या घर पर भी है तो अगर आपके घर में फस्टिट बॉक्स नहीं है या आपकी गाड़ी में फस्टिट बॉक्स नहीं है या फिर आपकी बाइक में स्कूर्टी में फस्टिट बॉक्स न चाहिए और यह काम ही आता है लिए अगर आप फस्टिक बॉक्स नहीं रखते हैं या नहीं रखते हैं तो आप लोगों को रखना चाहिए यदि आपको मेरी वीडियो जानकारी अच्छी लगी है तो आप मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक कमन शेयर जरूर करियेगा थैंक्यू सो मच